Welcome, hello दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आप सभी का इस चैनल पे स्वागत है। तो आज हम पढ़ेंगे सूरन के बारे में। आप देख रहे हैं कि ये ड्रग हमारे Ayurveda में पढ़ाया जाता है। तो आप इसके लीव्स को अच्छे तरह से देख लीजिए। इसकी यह आज हम स्टडी करेंगे। तो अब हम जाते हैं इसके स्टेम के ऊपर। तो आप देख सकते हैं कि कितनी बहुत ही खूबसूरत इसकी ये स्टेम आपको दिखेगी। ये है रूट, देखिए ये है रूट। ये आज इसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये, ये जो रूट्स है ना, इसके बारे में आज हम स्टडी करेंगे, ठीक है। Welcome to my channel. अभी मैंने आपको इसके पहले उसका प्लांट दिखाया, अब हम उसके रूट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो अगर उस प्लांट को हम नीचे से खोद के अगर उसके रूट्स देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से दिखेंगे। तो इसको हम कंद कहते हैं, ठीक है। अब इसके बारे में हम कुछ पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जब इसको पढ़े तो अगर देखें तो इसका जो गन है वो श्रमहर है, विरेचनोपग है, मधुर स्कंद और कषाय स्कंद, इसमें भी इसका वर्णन किया गया है। इसो, इसको चरक ने फलासव कहा है। अगर कुल बताए, मतलब फैमिली के बारे में बात करें तो ये है सुरन कुल का, एरेसिए इसको कहेंगे। लैटिन नाम की बात करें तो ये है अमोर्फोफैलस कैमेनुलेटस, जिसको मराठी में सुरन कहते हैं। स्वरूप की बात करें तो इसका जो पेड़ होता है वो 30 से 1 मीटर ऊंचा और वर्षायु का शूप होता है। कंद जिसको हम ये कहेंगे, ये ज़्यादातर ज़मीन के अंदर ही रहते हैं। इसके जो लीव्स होते हैं आपने देखा कि वो 30 से 1 मीटर तक के ऐसे चौड़े होते हैं, फैलाए हुए होते हैं इस प्रकार से, ठीक है। तो अगर इसको ये करें तो जो इसके स्टेम होते हैं बहुत ही हरे रंग की होती है और उसके ऊपर सफ़ेद सफ़ेद पैचेस होते हैं। लीव्स ये होते हैं सफ़ेद कलर के होते हैं। और अगर फ्रूट्स की बात करें तो रेड कलर के होते हैं थोड़े, और उसमें 2 से 3 सीड्स होते हैं, ठीक है। तो अगर ये कंद की बात करें तो 15 से 25 सेंटीमीटर के कंद होते हैं। आप देख सकते हैं कि ये छोटे हैं, ये बहुत ही छोटे हैं, लेकिन ये बहुत ही बड़ा है। ये इसको अपन गिन सकते हैं कि ये 15 से 30 सेंटीमीटर के बीच में आता है। प्रकार करें तो ग्राम्य और वन्य। तो यह है ग्राम्य जिसको हम अपने हाथों से लगाए हैं। तो अगर ये देखिए आप, इसको देखिए, ये जो है ना, ये ओरिजिन ऑफ स्टेम है। यहाँ से जो अपन ने स्टेम देखा ना, तो वो यहाँ से ओरिजिन होती है। तो जहाँ जहाँ आपको ऐसे दिखेगा वहाँ ओरिजिन ऑफ स्टेम है। अब ये जो निकल रहे थे ना, इन इनसे भी वो स्टेम आता और ये ऐसे फैल के बहुत बड़ा इस इस इस, इस प्रकार हो जाता, बड़ा होके, ठीक है। तो ये जो है ना कंद, ये इसका ही Ayurveda में बहुत ही उपयोग बताया गया है। आपको विलेज में इसको बहुत मिल जाएगा, लोग इसकी सब्जियां भी खाते हैं। तो उत्पत्ति स्थान देखें तो भारत में बहुत सी जगहों पे मिलता है और श्रीलंका में भी उपलब्ध है। और अगर इसका यूज़फुल पार्ट देखें तो है कंद, मतलब ये इसको हम कंद कहते हैं। ये सबसे श्रेष्ठ कंद बताया गया है कि ये सबसे श्रेष्ठ कंद है जिसका Ayurveda ने वर्णन किया है। गुण की बात करें तो इसका जो रस है वो है कटु और कषाय, विपाक है कटु और वीर्य है उष्ण। वीर्य क्या है? उष्ण है। और मुख्य गुण है लघु, रुष्क और तीक्ष्ण। कौन सा गुण है? लघु, रुक्ष और तीक्ष्ण। तो ये देखिए बहुत ही हल्का है, आपको देखने को मिलेगा, बहुत ही हल्का है। ये बड़ा वाला भी आपको इजीली आप इसको उठा के देख सकते हैं, आपको ये हल्का महसूस होगा। अ, इसकी फिर इम्पोर्टेंट कार्य की बात करते हैं। अगर कहीं अरुचि है, अग्निमांद्य है, उदरशूल है, गुल्म है, अर्श है, कृमि है, ये इसमें उपयोगी आ जाता है, ठीक है। प्रभाव से ये अर्शोघ्न है। क्या है? अर्शोघ्न। दोषघ्नता की बात करें तो ये कफवात शामक है, कफवात शामक। स्थानीन की बात करें तो ये शोथर वेदना स्थापन करता है, इसलिए संधिशोथ, श्लीपद, अर्बुद इन जैसी व्याधियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका पेस्ट बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? कल्क, और उसको घी या शहद के साथ मिलाकर लेप लगाया जाता है। आभ्यंतर प्रयोग की बात करें, आभ्यंतर प्रयोग की बात करें तो आप इसको अच्छे से देख लीजिए, आपको पहचानने में आसानी होगी। आभ्यंतर की बात करें तो यह रुचिवर्धक है, दीपन करता है, पाचन करता है, अनुलोपन करता है, शूल प्रशमन करता है और उसी के साथ अर्शोघ्न है, कृमिघ्न भी है, अरुचि, अग्निमांद्य, गुल्म इन जैसी व्याधियों में इसका उपयोग किया जाता है। कफवातज, अर्श और कृमि में भी इसका उपयोग किया जाता है। कफघ्न होने के कारण काश श्वास में, वृष्य और आर्तव जन जनन होने के कारण शुक्र दौर्बल्या में इसका उपयोग किया जाता है और ये कंद बल्य और रसायन में भी उपयोग किया जाता है। अगर इसकी मात्रा की बात करें तो ये चूर्ण एक से तीन ग्राम में अपन दे सकते हैं। अगर कल्प अपने को लेना है तो वो सुरन मोदक नाम से या फिर कांकायन गुटी के नाम से, सुरन वटक के नाम से अपने को मिल जाते हैं। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट ध्यान देने वाली बात है कि इसका जो वीर्य था वो था उष्ण। क्या था? उष्ण। अभी उष्ण होने के कारण क्या होता है कि त्वचा रोग, रक्तपित्त और जो भी पित्तज विकार है उसमें इसका उपयोग अपने को नहीं करना है, क्योंकि अगर उष्ण हो, ज़्यादा उष्ण होने के कारण अगर उसका उपयोग हम करेंगे पित्तज में, तो हमको पता है कि पित्तज की प्रॉपर्टी क्या है कि उष्ण होता है। वो क्या है? वो उष्ण होता है। तो इसके लिए उसके विपरीत अपने को रिजल्ट मिलेंगे। तो इसलिए इसको त्वचा रोग, रक्तपित्त और पित्तज विकार में उसको उपयोग नहीं करना है, ठीक है। पुटपाक पद्धति से अगर इसको अपन ये करेंगे, क्या करेंगे इसको, पुटपाक पद्धति से इसको अगर इसका इसका medicine तैयार करेंगे तो बहुत ही गुणकारी होता है। अगर इसको सेवन करने से लोगों को कुछ कठिनाइयाँ हो या फिर तकलीफ़ हो, तो उसके लिए उन्होंने बताया है कि अगर ऐसा हो रहा है तो आप ताक के साथ, जिसको हम तक्कर कहते हैं, या फिर लिम्ब जिसका हम शरबत बनाते हैं, और चिंच, इनके साथ हम उसका सेवन कर सकते हैं। तो ये है सुरन के बारे में। तो ये आपको मिल जाएगा पेज नंबर 1005 में देशपांडे की बुक में। जो भी आयुर्वेदिक स्टूडेंट्स हैं जो लाइव ड्रग्स के बारे में जानना चाहते हैं, फ्रेश ड्रग्स को अच्छे से पहचानना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो है। तो प्लीज़ इस ड्रग को अच्छे से समझे। ये पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अच्छा है और medicine प्रैक्टिस में भी इसका उपयोग किया जाता है। Thank you for watching my video. अगर आपको पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए, और अगर आपको कोई ड्रग्स के बारे में जानना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम उसके ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। Thank you.